पिछले दिनों Akshara Singh और भोजपुरी सुपरस्टार pawan singh के साथ जो विवाद शुरू हुआ है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। आने वाले वक्त में माना जा रहा है कि जो विवाद है उसमें pawan singh की गिरफ्तारी भी हो सकती है। आपको हम बताते हैं कि pawan singh के खिलाफ Akshara Singh शिकायत क्या की है और उनके खिलाफ कौन सी धाराएं लगाई गई हैं जिसके तहत आने वाले वक्त में pawan singh की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। पिछले दिनों शुरू हुआ सुपरस्टार pawan singh और Akshara Singh के बीच का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब खबर है कि Akshara Singh ने pawan singh के खिलाफ मुंबई के मालवनी पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज कराया है। अक्षरा ने एफआईआर के जरिए pawan singh के ऊपर आरोप लगाया है कि उन पर pawan singh के इशारों पर हमला किया जा रहा है। साथ ही Facebook, इंस्टाग्राम, यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उस पर भद्दे कमेंट, आपत्तिजनक फोटो और वीडियो पोस्ट करने का आरोप लगाया गया है। Akshara Singh की ओर से pawan singh पर आईपीसी की धारा 509 के तहत केस दर्ज कराया गया है। हालांकि यह बेलेबल एक्ट है, लेकिन pawan singh की मुश्किलें आईटी एक्ट 66A, 66E और 67 बढ़ा सकती है, जिसमें उनकी गिरफ्तारी संभव है क्योंकि यह नॉन बेलेबल है। आपको बता दें कि आईटी एक्ट में उन्हें 3 साल या उससे अधिक तक की सजा हो सकती है और साथ ही उन्हें पेनाल्टी भी लग सकती है। अक्षरा के एफआईआर के बाद एक बार फिर से इंडस्ट्री में चर्चाओं का बाजार गर्म है। कयास लगाए जा रहे हैं कि pawan singh जल्द गिरफ्तार हो सकते हैं। एफआईआर में Akshara Singh ने pawan singh की पहली पत्नी ज्योति सिंह प्रकरण का भी जिक्र किया है। दरअसल Akshara Singh और pawan singh के बीच का विवाद अचानक तब शुरू हुआ जब दरभंगा में एक शो के दौरान अक्षरा के बिना नाम लिए कहा था कि इंडस्ट्री में कुछ लोग हैं जो उनका करियर खत्म करना चाहते हैं। इसके बाद अपने कई इंटरव्यू में अक्षरा ने खुलकर pawan singh का नाम लेकर उन पर कई सनसनीखेज आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि मेरे गाने को मिलने वाले व्यूज से घबराकर pawan singh ने इंडस्ट्री के म्यूजिक चैनल, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और कलाकारों को मेरे साथ काम नहीं करने का दबाव बनाया है। जब पानी सर से ऊपर हो गया तब मैंने ये बातें की हैं। वैसे तो कब का मूव ऑन कर चुकी हूँ, लेकिन मेरे सक्सेस से इनकी ईगो हर्ट हो गई और ये लोग मेरे खिलाफ साजिश पर उतर गए हैं। बता दें कि भोजपुरी सुपरस्टार pawan singh पर फिल्म अभिनेत्री Akshara Singh ने अपने अफेयर को लेकर के भी खुलासा किया। गौरतलब है कि यह जोड़ी जब भी पर्दे पर आती छा जाती थी। Akshara Singh और pawan singh रियल लाइफ के अलावा रियल लाइफ में भी कपल रह चुके हैं। बता दें कि हाल ही के दिनों में भोजपुरी अभिनेत्री Akshara Singh ने pawan singh से अपने ब्रेकअप की कहानी सुनाई थी। उन्होंने बताया कि ब्रेकअप के बाद pawan singh से उनका रिश्ता कितना खराब हो गया है। वहीं एक समय ऐसा था कि जोड़ी स्क्रीन पर आग लगा देती थी। इस पूरे मामले पर Akshara Singh जहां आक्रामक हैं, वहीं दूसरी तरफ pawan singh से जब News4Nation ने PatnaAirport सवाल पूछा था तो उन्होंने इस पूरे मामले पर पल्ला झाड़ते हुए कहा था कि वो ऐसे मामले पर बयान देना नहीं चाहते हैं। नो कमेंट्स कहते हुए pawan singh अपनी गाड़ी में बैठ गए थे। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।